आईपील के तेरवे सीजन का 35 मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और संराइज हैदराबाद के बीच खेला गया संराइज हैदराबाद के कप्तान डेविड वोर्नन ने टोस जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया दोनों ही टीमें आज दो बदलाव के साथ उत्री थी कोलकाता ने आखरी ओवर में दिनेश कार्तिक और कप्तान इयन मॉर्गन की तेज तर्रार पारी के दम पर 164 रन का लक्से रखा लक्से का पीछा करने उत्री हैदरबाद की टीम ने 6 विकेट गवा करे निर्धारित 20 अवर में 163 रन बनाकर मैच को टाई कर दिया इस मुकावले का फैसला सूपर ओवर में हुआ सूपर ओर में सनराइज हैदराबाद के लिए कप्तान डेविड वारनर और जोनी बेर्ष्टो बलेबाजी करने के लिए आए वहीं कॉलकाता नाइट राइडर्स के लिए लोकी फर्ग्यूसन गेंद बाजी का जिम्मा समाल रहे थे लोकी फर्ग्यूसन ने पहली ही गेंद पर डेविड वारनर को क्लिन बोल्ड कर दिया उनके बाद बलेबाजी करने आए अब्दूल समध अब्दूल समध ने दूसरी गेंद पर दो रन लेकर स्कोर को दो रन पर पहुंचा दिया वहीं लोकी फर्ग्यूसन ने तीसरी गेंद पर अब्दुल समद को कलीन बोल्ड करके स्कोर को दो रन पर ही रोक दिया कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत के लिए 6 गेंदों में 3 रन की जरूरत थी और कोलकाता के लिए बले बाजी करने आये कप्तान इयन मॉर्गन के साथ दिनेस कार्तिक और वहीं हैदरबाद के लिए गेंद बाजी का जिम्मा रासिद खान के हाथ में था रासिद खान के सामने थी इयन मॉर्गन रासिद खाल ने पहली ही गेंद दोट बॉल निकाल दी अब कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत के लिए पांच गेंदों में तीन रन की जरूरत थी अगली गेंद पर इयन मॉर्गन ने सोट खेला और एक रन भाग कर पूरा कर लिया अब कोलकाता नाइट राइडर्स को चार गेंदों में दो रन की जरूरत थी वहीं रासिद खान के सामने अब दिनेश कार्तिक थे दिनेश कार्तिक ने तीसरी गेंद पर सोट खेला लेकिन वो सिधा फिल्डर के हाथों में चला गया इसी के साथ उन्हें कोई रन नहीं मिला अभी भी कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत के लिए तीन गेंदों में दो रन की जरूरत थी और अगली गेंद पर दिनेश कार्तिक ने एक जबर्दस सोट खेला और दोड़ कर दो रन पूरे कर लिए इसी के साथ कोलकाता नाइट राइडर्स ने इस मैच को सुपर ओर में जीत लिया तो अगर आप कोलकाता नाइट राइडर्स की जीत से खुश हैं तो इस वीडियो को लाइक वाशेर करना ना भूले और शाथ ही आप अपने चैनल एनबिया स्पोर्ट्स को सस्क्राइब करना ना भूले